समय से कॉंग्रेस पार्टी डिनायल मोड में आ रही ये पूरा इलेक्शन ये केमपेंड करते रहे कि हमारा बहुमत आने जा रहा है बहुमत आने जा रहा है अब उनको भी स्थिति मालूम है कि कल के चुनाव के बाद आने वाले एक्जीट पुल में इनकी प्रचंद हार होने वारी है और किस मुह से वो मेडिया को फेज करें इसलिए एक्जीट पुल की पूरी एक्सेसाइज को ही नका रहे हैं कि एक्जीट पुल का कोई मतलब नहीं है चारतारी को परिनाम आने हैं एक्जीट पुल कई समय से चल रहा है हर बार वो हिस्सा लेते मगर इस बार हार के कारण explain न कर पाने की स्थिति में वो इसका बहिस्कार करें और कॉंग्रेस पार्टी वैसे भी जब से राहूल गांधी मुख्य व्यवस्ता में आये हैं कॉंग्रेस पार्टी की denial mode में जी रही सुप्रीम कोड से कोई अनुकुल judgment नहीं आता है तो न्याइक व्यवस्ता पर सव सवाल खड़े कर देना EBEM पर सवाल खड़े कर देना PARLAMENT में बहस करने की जगह PARLAMENT चुड़ कर भाग जाना समविधानिक पदों की एहवेल ना करना इनकी मिमेक्रि करना और AGpenstory पर भिसवाल खड़ा करना मुझे लगता है कि राहूल गांधी के क चांग्रेस में मुख्य व्यवस्ता में आने के बाद कॉंग्रेस देश की सभी प्रकार की संस्ताएं चाहे मीडिया हो चाहे न्याईक व्यवस्ता हो चाहे पारलामेंट हो चाहे समविधानिक पर बैठे हुए लोग हो चाहे एजनसिया हो सब के सामने डिनायल मोड में आ चुकी है ये इसी का परिणाम है कि ये कल के एकजिक पोल का बहिसकार कर रहे हैं मैं कॉंग्रेस के नेताओं को कहना चाहता हूं कि सुत्रमुग व्रुत्ती से कभी किसी का फाइदा नहीं होता डट कर हर का सामना करने चाहिए आत्मचिंतन करना चाहिए आगे बढ़ना चाहिए भारतिये जनता पार्टी ने भी कई चुनावारे मगर हमने कभी मिडिया का बैसकार नहीं किया exit पोल का बैसकार नहीं किया मुझे पुरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में जो एक्सिट पोल होगा वो 400 पार के भारतिय जनता पार्टी के नारे को जमिन पर उतारने वाले नतीजे लेकर आएगा धन्यवाद हाला कि जो एक्सिट पोल है वो आज शाम से शूरू होगा और इसी को लेकर के कॉंग्रेस पार्टी ने कली ये फैस्ता और ये जांकारी दे दे थी